Hello and welcome to the studio traders. आज हम महिंद्रा एंड महिंद्रा को ट्रेड कर रहे हैं। कल हमने टाटा मोटर्स को ट्रेड किया था। आज और कल के इन दोनों ही ट्रेडिंग सेशन के दौरान कॉमन थी मेरा सेक्टर। कल भी हमने ऑटो सेक्टर को ही ट्रेड किया था, आज भी हमने ऑटो सेक्टर को ट्रेड किया है। सेकंड जो कॉमन चीज़ थी वो थी कि कल टाटा मोटर्स को हमने बाई किया था और आज भी महिंद्रा एंड महिंद्रा को हमने बाई किया। इस पूरे वीक के लिए हमने ऑटो सेक्टर को अपने पास बाइंग के लिए रखा था कि इसके अंदर जब भी हमें बाइंग का मौका मिलेगा तो हम बाइंग करेंगे। जैसे कि ये ऑटो सेक्टर का चार्ट है। ऑटो सेक्टर का ये चार्ट मेरा लोअर टाइम फ्रेम का नहीं है, ये चार्ट मेरा Higher Time Frame का है। Higher Time Frame पर मेरे पास कुछ स्विंग्स हैं double one zero eight two point double five के। प्राइस यहाँ से गिरा है। अब क्योंकि कल की मार्केट में प्राइस ने अप साइड की तरफ जाते हुए, जैसे कि प्राइस में हमने आपको काफ़ी बार बताया कि प्राइस जब हमारा अप साइड की तरफ जाता है तो कुछ इस तरह से higher highs and higher lows लगाते हुए जाता है। तो कल ऑटो सेक्टर जब अप साइड की तरफ गया था तो कुछ रेजिस्टेंसेस को ब्रेक करते हुए वो अप साइड की तरफ गया था। आज प्राइस एक रेंज से नीचे की दिशा में गिर जाने के बाद में एक जगह से आकर के इसने सपोर्ट लिया था, जो कि कल का मेरा एक इंपॉर्टेंट लेवल था। उस जोन पर मार्केट ने सपोर्ट लिया। सपोर्ट लेने के बाद में यहाँ से ये अपसाइड की तरफ गई है। हमें ऑटो सेक्टर एक सपोर्ट पर चाहिए था कि जहाँ से वो अपसाइड की तरफ जाने की उम्मीद उसकी बढ़ती हुई दिखाई दे। कल की एक रेंज हमने मार्क की है, जो कि कल का मेरा एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, <clears throat> ये वाला पॉइंट। यहाँ तक मार्केट अप साइड की तरफ गई थी, डाउन साइड की तरफ गिर जाने के बाद में देखिए आज मार्केट ने दो बार उसी रेंज से सपोर्ट लिया। सपोर्ट ले लेने के बाद में वापस से प्राइस 1097 पर एंटर कर गई और जैसे ही यहाँ पर क्लोजिंग दी प्राइस हमारा अप साइड की तरफ है। पूरा का पूरा इसका इफेक्ट हमको जो नज़र आया वो हमारे निफ्टी के साथ साथ हमारे महिंद्रा एंड महिंद्रा के चार्ट पर समझ में। यहाँ पर ब्रेकआउट पहले हुआ है और महिंद्रा महिंद्रा में बाद में हुआ। तो कंफर्मेशंस ले लेने के बाद में हमने महिंद्रा एंड महिंद्रा को ट्रेड किया। 841 मेरा आज का एंट्री पॉइंट। इसको जल्दी से यहाँ पर हम लोग अपने टर्मिनल पर लॉगिन कर लेते हैं एक बार। 841 पर मेरे इसके अंदर 950 क्वांटिटीज़ एक्टिवेटेड हैं बाई साइड की तरफ। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है 5000 रुपीज़ के लगभग हमारा प्रॉफिट इसके अंदर रनिंग है। एंड ऑर्डर बुक आप यहाँ पर देख सकते हैं। देखिए ऑर्डर बुक के अंदर 950 क्वांटिटीज़ हमारी 841 पर फुल्ली ऑर्डर एग्जीक्यूटेड है। 841 पर ही प्राइस लगा था और 841 पर ही एक्टिव हुआ हमारा। एंड स्टॉप लॉस जो हमने इसके अंदर लगा रखी है अपने 838.10 के मेरे स्टॉप ऑर्डर का जो ऑर्डर है, अभी बाइंग का सेलिंग का जो ऑर्डर है वो अभी तक हमने नहीं लगाया अपना। एक लेवल्स तक का हम वेट करेंगे, वहाँ तक हमारा प्राइस पहुँचेगा, हमारे टारगेट पॉइंट्स तक पहुँचेगा, तब हम अपना ऑर्डर लगाएंगे। ओके, तो ओवरऑल ये अपना ऑर्डर बुक और पोजीशन बुक है।
वापस हम लोग देखिए अपने चार्ट पर चलेंगे, इसको एनालाइज करेंगे higher and lower time frame पर क्या देखकर ये किस एक इंपॉर्टेंट कैंडल को पकड़ा हमने या कहाँ से हमने इसको ट्रेड किया। जैसे डेली टाइम फ्रेम पर देखेंगे तो यहाँ पर हमने एक सबसे इंपॉर्टेंट कैंडल जो मेरी थी वो थी ये ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर की कैंडल। हमने ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर की कैंडल के लो को एज अ सपोर्ट आज कंसीडर किया और ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर का लो ही मेरे लिए आज इंपॉर्टेंट था। अब इसके लो को हमने किस तरह से यूज़ किया है, अभी इसके लो को हमने किस तरह से यूज़ किया है, मार्केट देखिए कल और उससे पहले दो दिन लगातार अपनी रेंज के नीचे गिरी थी यहाँ तक। वापस अगर प्राइस हमारा वीक होता, तो वीक होने के साथ साथ वो क्या कर सकता था कि गिर जाता, यहाँ से ये नीचे की दिशा में गिर जाता। बट प्राइस ने क्या किया कि आज ये नीचे की दिशा में नहीं गिरा है, बल्कि जस्ट अपोजिट इसने आज का काम किया है कि ये ऊपर की दिशा में ओपन हो गया। ऊपर की दिशा में ओपन हो जाने के बाद में देखिए प्राइस हमारा गैप अप ओपन हुआ है। किस रेंज के अंदर चला गया, किस रेंज के अंदर इसने ओपनिंग दी, हमारी ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ नवंबर की कैंडल की रेंज के अंदर ओपनिंग दी है जाकर के। ओके, अब ओपनिंग भी अपसाइड की तरफ और प्राइस क्योंकि हमारा देखिए लगातार दो दिन यहाँ पर गिरा है, मतलब इस वाली कैंडल ने मेरे लोज लगाए हैं। हम इस एक रेंज को मार्क कर लेते हैं। अब अगर प्राइस को गिरना है तो यहाँ से वो नीचे की तरफ गिर जाए, बट वीक नहीं होने के साथ साथ हमको जो सिग्नल्स यहाँ पर कैंडल्स के थ्रू मिल रहे हैं वो ये कह रहे हैं कि अगर मेरा प्राइस वीक होता तो यहाँ से नीचे की दिशा में गिर जाता, बट प्राइस में अचानक से ऐसा क्या हुआ कि हमारी रेंज के ऊपर में जाकर के प्राइस ने ओपनिंग दे दी और जो कल का ट्रेडिंग सेशन था उसके भी अपसाइड की तरफ जाकर के क्लोजिंग मिली है और प्राइस वापस से हमारा उसी रेंज के अंदर ट्रेवल करने लगा जिस रेंज को इसने डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया था। अब प्राइस ने क्योंकि अपनी एक स्ट्रॉन्ग ओपनिंग दी तो हमको ये एक सपोर्ट पर चाहिए था, ऑटो सेक्टर के अंदर हमें बाइंग करना था, ऑटो सेक्टर भी हमें एक सपोर्ट पर चाहिए था। जैसे ही हमको अपॉर्चुनिटी मिली इसके अंदर बाइंग करने की, एम एन एम के अंदर हमने अपना एक ट्रेड एग्जीक्यूट किया। देखिए बहुत सारी मेहनत लगती है वीडियो बनाने में, बना करके आप लोगों तक उसको पहुंचाने में, उसको आप लोगों के साथ शेयर करने में। तो वीडियो अगर आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा, बिकॉज ये वही एफर्ट, ये मेरा एक जेन्युइन एफर्ट होता है कि जो भी ट्रेड जिस तरह से हम एनालाइज करें, जैसे हम उसको पढ़ रहे हैं वैसे ही हम आपको बताएं। लोगों ने स्टॉक मार्केट को क्या किया है, लोगों ने इन द सेंस कि जो भी नए लोग आ रहे हैं ट्रेड करने के लिए, उन्होंने स्टॉक मार्केट को एक बैंक निफ्टी मार्केट बना करके रख दिया है। बैंक निफ्टी को या फिर ऑप्शन ट्रेडिंग को इस तरह से इन्फ्लुएंस किया जा रहा है कि इसके अलावा और कोई रास्ता ही नहीं है। जबकि किसी भी ट्रेडिंग की फील्ड में आपको बढ़ना है, कुछ भी ट्रेड करना है, उसका रास्ता इक्विटी से हो करके जाता है। बिकॉज इक्विटी एक ऐसी फील्ड है जहां पर आप अपने मनी मैनेजमेंट और रिस्क मैनेजमेंट के साथ प्रैक्टिस कर सकते हो।
मार्केट को अगर समझना है, मार्केट को और अच्छी तरह से आपको पढ़ना है तो इक्विटीज़ को पढ़ना पड़ेगा। इक्विटीज़ से आपको प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। इक्विटी इसलिए क्योंकि ऑप्शन को जब भी आप ट्रेड करोगे, जब जब आप ऑप्शन को ट्रेड करोगे, कभी भी आपका उसके अंदर मनी मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा, कभी भी उसके अंदर आपका रिस्क मैनेजमेंट नहीं हो पाएगा। एक लालच लगता है कि एक कैंडल बनेगी, हम तुरंत से 500, 1000, 2000 रुपये का प्रॉफिट लेके निकल जाएंगे। ज़्यादातर लोग जो आज के समय में लॉस कर रहे हैं, ऑप्शन के अंदर लॉस कर रहे हैं। Option is not a bad thing, या ऑप्शन को ट्रेड करना कोई बुरी बात नहीं है, लेकिन एक डिमांडेड एक्सपीरियंस के बिना आप उसको ट्रेड करोगे तो बहुत बुरी बात है। ये ऑप्शन को ट्रेड करना है बेशक कीजिए, लेकिन पहले उसको समझिए क्या करना है, कैसे करना है, उसको समझ लीजिए। प्राइस एक्शंस मस्ट है। आपको ये समझना होगा कि प्राइस मेरा अप साइड की तरफ जा सकता है, डाउन साइड की तरफ गिर सकता है। एक बार जब आप इस चीज़ को समझ लोगे तो आप ऑप्शन को भी ट्रेड कर लोगे। हम अभी तक ऑप्शन को ट्रेड नहीं कर रहे हैं बिकॉज हम चाहते हैं कि जब हम ऑप्शन को ट्रेड करें तो उसके अंदर भी हम वन रेशियो वन या फिर वन रेशियो वन पॉइंट फाइव लेकर के बाहर ना निकलें। हमारा रेशियो ज़्यादा करा है क्योंकि one ratio one and one ratio two is just like game, video game. आप कभी भी इसके अंदर प्रॉफिटेबल नहीं हो सकते। अगर आप लोग ऑप्शंस को ट्रेड कर रहे हो इतने दिन से, अगर वन रेशियो वन के लिए काम करो तो आप लोग खुद इस चीज़ को एनालाइज करते होगे या आप लोगों को खुद ये चीज़ मालूम होगी कि वन रेशियो वन के साथ कोई भी आज तक प्रॉफिटेबल नहीं रहा। तो इम्पॉसिबल है। आपको अगर प्राइस एक्शंस को सीखना है, ट्रेड करना है, तो इक्विटीज़ के अंदर उतरना पड़ेगा, उसको सीखना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। प्राइस एक्शंस में बोला जाता है कि अगर आपने इक्विटीज़ को सीख लिया तो आप दुनिया की किसी भी मार्केट को ट्रेड कर ले जाओगे, because price action work everywhere. ज़्यादा स्ट्रेस नहीं करेंगे इन बातों को, कम शब्दों में हमने आपसे ये बात बोली, थोड़ा सा समझने की और इसको सेल्फ एनालाइज करने की कोशिश कीजिएगा। बड़े से बड़ा भी जो लॉस आपने आज तक किया होगा वो ऑप्शन के अंदर किया होगा। थोड़ा सा बच करके अवेयर रह करके काम कीजिए। तो ये जितनी भी लाइन्स हमने ड्रॉ की हैं इनको पकड़िए, इसको समझिए, है ना। जब मार्केट बंद हो रही है तो इन लाइंस को देखिए कि इन लाइंस के पास में प्राइस ने क्या वर्क किया है। जैसे कि ग्रीन लाइन थी, ऐसा क्या था कि प्राइस जब तक इस ग्रीन रेंज के ऊपर नहीं निकल गया, इस वाली लाइन के ऊपर नहीं निकल गया, तब तक इसके अंदर ये रैली नहीं आई। और जब तक इस रेंज के ऊपर नहीं निकल गया, प्राइस आपका एक रेंज के अंदर ही फंसा रहा, उसके अंदर कोई मूव नहीं डाउन और नहीं अप साइड की तरफ आई। ऐसा क्या था? 843 की रेंज को मार्क करिए, देखिए, एनालाइज कीजिए कि क्या था वहां पर। ओके, बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो कि वीडियोस में हम क्लियर नहीं कर सकते आपको। स्टॉप लॉसेस जो हमने इसके अंदर लगाए हैं 838.10 के मेरे स्टॉप लॉसेस हैं, बिकॉज ये मेरा स्विंग पॉइंट है। Swing point in the sense कि देखिए यहाँ पर एक कैंडल मेरी नीचे की दिशा में आई थी, इसको प्राइस ने ब्रेकआउट करने की कोशिश की, बट वापस से प्राइस हमारा अपनी रेंज के अंदर चला गया। तो आज के लिए जो इंपॉर्टेंट कैंडल मेरे लिए बन करके आई है वो मेरा ये वाला पॉइंट है, 945 की कैंडल मेरे लिए एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब अगर इसके ऊपर प्राइस निकल गया है तो वापस इस रेंज के नीचे आना थोड़ा सा मुश्किल पड़ेगा। अब इस कैंडल को किस तरह से आइडेंटिफाई किया गया है, इसके पीछे के क्या लॉजिक हैं, क्या टेक्निक है, क्योंकि इस कैंडल का अपना एक सिग्निफिकेशन होता है, इस कैंडल की अपनी एक इंपॉर्टेंस होती है। जिस रेंज पर ये कैंडल फॉर्म हुई वो रेंज इंपॉर्टेंट है, तो इसको समझना पड़ेगा, इसको देखना पड़ेगा, इसको सीखना पड़ेगा। समय पर इन्वेस्ट कीजिए, अपनी एजुकेशन पे थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए।
ओके, एंड स्टॉप लॉस और एंट्री पॉइंट्स हमने आपको बता ही दिए हैं। इसके अंदर जो टारगेट्स हम अभी लेकर के चल रहे हैं आज की मार्केट के लिए, वो हमारा डे हाई है। मुश्किल नहीं है, महिंद्रा एंड महिंद्रा जब अपने फॉर्म में आता है तो अपनी रेंजेस को बहुत आसानी से ब्रेक करते हुए वेबसाइट की तरफ जाता है। यहाँ पर एक कैंडल जो हमारे लिए एक फोर्स पैदा करेगी इसको अप साइड की तरफ जाने से रोकने के लिए, वो होगी मेरी 925 की कैंडल। अगर इसके ऊपर प्राइस निकलता है तो काफ़ी अच्छी रैली हम लोगों को इसके अंदर देखने को मिल सकती है। ओके, तो 856.80 के मेरे टारगेट्स हैं, स्टॉप लॉस मेरे 838.10 के हैं एंड एंट्री पॉइंट मेरी 841 की है। इस रेंज को करते हैं डिलीट। कोई बड़ा मूवमेंट होता है तो आपको हम इन्फॉर्म करते हैं, ओके, या फिर कोई हम एक्शन लेंगे तो इसके अंदर इन्फॉर्म करें। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चला है 3900 रुपीज़ के आसपास का अपना प्रॉफिट है एंड कोई एक्शन हम इसके अंदर लेते हैं तो आपको इन्फॉर्म करते हैं। तब तक के लिए वेट करते हैं, देखते हैं आज की मार्केट में अपने लिए क्या रखा हुआ है। अपने सेक्टर के साथ बिल्कुल ही सिंक्रोनाइज होकर के महिंद्रा एंड महिंद्रा रन कर रहा है। काफ़ी देर हो गई है, काफ़ी देर इन द सेंस कि बहुत ज़्यादा समय से इस वाले मूव के बाद में पूरी यहाँ तक मार्केट अपनी साइडवेज थी और ये साइडवेज ही है। अभी जस्ट रनिंग कैंडल के अंदर ये मूव आया है विद वॉल्यूम। इस प्राइस के मूवमेंट को आ जाने के बाद में थोड़ा सा प्रॉफिट अपना इंक्रीज हुआ है और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट हमको नज़र आ रहा है एट थाउजेंड रुपीज़ के लगभग का प्रॉफिट है, 8500। अभी रिट्रेसमेंट है, जस्ट ये एक रिट्रेसमेंट हमको नज़र आ रही है क्योंकि प्राइस ने जिस रेंज को ब्रेक किया है यहाँ पर वॉल्यूम्स भी इंक्रीज हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉल्यूम्स के साथ इस प्राइस को ब्रेकआउट किया गया है, यहाँ से और भी अपसाइड की तरफ प्राइस में जाने की उम्मीद है। सो Traders, अभी का जो समय है तीन बजकर पाँच मिनट हो चुका है। टोटली यहाँ पर अब हमें अपने स्क्वायर ऑफ करने की जितनी पोजीशन है सारी की सारी, तो जल्दी से चलते हैं। एंड ये अपनी पोजीशन बुक है। पोजीशन बुक में एक हम लोग अपना ऑर्डर लगाते हैं यहाँ पर बाइंग का, सॉरी सेलिंग का ऑर्डर लगाते हैं। यहाँ पर एक बाइंग का ऑर्डर हम लोग लगाते हैं आठ सौ बावन रुपये बावन पॉइंट बीस। ओह, ये वहीं से नीचे आ रहा है एग्जैक्ट, ये वाले रेजिस्टेंस पॉइंट्स हैं इसके। <clears throat> Copy, square off, paste, exact. अपनी स्क्वायर ऑफ की पोजीशंस हैं 852.20। वेट करते हैं प्राइस रेजिस्टेंस तक पहुँचे। अपना टारगेट हमको अब रिवाइज ही करना पड़ गया है नीचे की तरफ, तो हमने अपने पोजीशंस को थोड़ा सा कम कर दिया।
तो जितने भी ऑर्डर्स हैं मॉर्निंग के जो अपने ऑर्डर्स थे वो eight fifty six point eight zero के थे, तो वहाँ से थोड़ा नीचे की दिशा में अपने सभी ऑर्डर्स को बुक करेंगे। साइडवेज थी मार्केट, हालांकि सेक्टर ने तो देखिए काफ़ी अच्छा मूव दिखाया है, बट जो मेरा स्टॉक है इतना, इतनी अच्छी ग्रोथ इसके अंदर नहीं देखने को मिली। तो निकल जाते हैं यहाँ से अब, because time अब ख़त्म हो रहा है अपना। Eight fifty two point two zero, eight fifty one point eight zero, fifty two point two zero, इस वाली रेंज पर थोड़ा सा फोकस कीजिए। जो प्राइस हमारा LIVE Market का इस वक्त चल रहा है ये वाला eight fifty one point seven zero, ये एट ज़ीरो के ऊपर नहीं जा रहा है। यहाँ पर काफ़ी हैवी क्वांटिटीज़ लगी हुई हैं, काफ़ी बड़ी क्वांटिटीज़ में ऑर्डर्स लगे हुए हैं। जब इस तरह का होता है ना कि ज़्यादा बड़ी क्वांटिटीज़ के साथ आपके ऑर्डर्स लगे होते हैं, आपके मतलब किसी भी स्टॉक में आप देखेंगे तो प्राइस क्या करता है, उस रेंज तक जाएगा, सारे ऑर्डर्स फुलफिल नहीं होते और नीचे की तरफ आ जाता है प्राइस, फिर ऊपर जाता है, फिर नीचे की तरफ गिर जाएगा, फिर ऊपर जाएगा, फिर नीचे की तरफ गिर जाएगा। तो यहाँ पर जितनी भी क्वांटिटीज़ के ऑर्डर लगे होते हैं जब तक वो पूरे नहीं हो जाएंगे तब तक प्राइस हमारा ऊपर नहीं जाता। यहाँ पर रेजिस्टेंस पॉइंट है, रेजिस्टेंस इन द सेंस कि यहाँ पर सेलिंग्स के ऑर्डर बहुत सारे लगे हुए हैं या फिर बाइंग के ऑर्डर। तो जब तक वो सेलिंग या फिर बाइंग के ऑर्डर आपके पूरी तरह से एग्जीक्यूट नहीं हो जाएंगे, प्राइस आपका ना तो इस रेंज को अपसाइड की तरफ ब्रेक नहीं करेगा वो। लीजिए वो 852 पहुंच गया, 852 पहुंचा है, बट 20 पैसे ऊपर था अपना प्राइस 852.20। हमने जो अपने ऑर्डर्स लगाए थे बाइंग के 852.20 के, वो सारे के सारे कैंसिल हो गए मेरे। तो अब हमें वो प्राइस नहीं मिलेगा, यहाँ पर हमें loss ही बुक करना पड़ेगा। loss इन द सेंस कि जिस प्रॉफिट के लिए हम बैठे हुए तो वो प्रॉफिट हमें नहीं मिलेगा। प्राइस इस रेंज के नीचे रहेगा तो अब जो प्राइस हमको ब्रोकर देगा हमें उसी रेट पर यहाँ से निकलना होगा बाहर। तो ऑर्डर बुक में देखिए आप, जितने भी क्वांटिटीज़ है हमारी ये कैंसिल हो गई हैं। ये हमारा सेलिंग का ऑर्डर लगा हुआ था 950 का, वो कैंसिल हो चुका है। स्टॉप लॉस ऑर्डर वो तो हमने कैंसिल कर दिया है। एंड पोजिशंस अपनी अभी चल रही हैं 9900 रुपीज़ यहाँ पर हमको शो हो रहे हैं। मज़ा आएगा जब प्राइस ऊपर की तरफ हमको मिले, बट 3:10 हो चुके हैं, जस्ट एक या दो मिनट के अंदर अंदर ही हम स्क्वायर ऑफ हो जाएंगे, यहाँ से बाहर कर दिए जाएंगे। सारी क्वान्टिटीज़ हमारी अब निकल चुकी होंगी तीन बजकर, तो ये लीजिए सारे ऑर्डर्स अपने निकल गए हैं। एंड <laughs> आज का जो प्रॉफिट है अपना 8700 का प्रॉफिट है। एंड ऑर्डर बुक जब आप देखेंगे तो यहाँ पर देखिए चार ऑर्डर्स आपको आज के दिन नज़र आएंगे। ये अपना ऑर्डर है जो हमने लगाया था मॉर्निंग में, ये अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर था, ये सेलिंग के ऑर्डर्स जो हमने लगाए थे मार्केट ने कैंसिल कर दिए, और प्राइस जो हमको मिला है 850.20 का मिला है, जबकि जो ऑर्डर हम लगाना चाहते वो दो रुपये ऊपर लगाना चाहते थे 852.20 पर, बट जो हमको प्राइस ब्रोकर ने दिया है वो 850.20 का है। तो दो रुपये का loss यहाँ पर हम लोगों ने बुक किया आज के दिन।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, चलता रहता है, मार्केट है, जो भी टारगेट्स आप लगाओगे मे भी हो सकता है मिले, मे भी हो सकता है ना मिले, लेकिन हमने पूरी तरह से यहाँ पर वेट किया। वेट इन द सेंस हम फिर से कहेंगे कि जब आपको अपनी एनालिसिस के ऊपर कॉन्फिडेंस होता है तब जा कर के आप इस लेवल तक पहुंचते हो कि आप वेट करते हो कि लास्ट तक हमको प्राइस क्या मिलेगा। अपने सेक्टर को देखिए, अपने बीएमआई को देखिए, प्राइस किस तरह से रिएक्ट करते हैं, अपने इंपॉर्टेंट लेवल्स पर जा चले जाने के बाद में स्टॉक कैसे रिएक्ट करता है। एक एक चीज़ें जब आप जोड़ते चले जाओगे थोड़े दिन के बाद में आपको अपनी प्रोग्रेस खुद ब खुद नजर आएगी। ओके, तो मिलते हैं हम लोग अब किसी और अपने ट्रेडिंग सेशन में। तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again.